Hello and welcome guys, welcome back to Unacademy CLAT. और जैसा कि आपको पता है हमारा CLAT एग्जामिनेशन अब बहुत ही ज्यादा करीब है और बहुत सारे बच्चे हैं जिनके मन में एक सवाल बार-बार आ रहा है, sir how to start our preparation. And उसी पर्टिकुलर लीग में आज एक सेशन में आपके लिए लेकर आया हूं जहां वी विल बी डिस्कसिंग कि आखिर legal reasoning की प्रिपरेशन कैसे करनी है, क्योंकि कहीं ना कहीं बच्चे जो हैं वो मैथ्स थोड़ा बहुत पढ़े हुए होते हैं, उन्होंने लॉजिकल रीजनिंग जो है किसी ना किसी और कंपेटिटिव एग्जामिनेशन के लिए पढ़ी होती है, but but when we talk about legal reasoning ये एकदम न्यू सब्जेक्ट होता है और बच्चों को जो है यहां पर सबसे ज्यादा दिक्कत होती है कि आखिर लीगल को कैसे केटर करना है। एंड यही वो चीज है जो बहुत सारी बार मेक और ब्रेक का काम करती है गाइस। तो इसीलिए आज हम यहां पर इस सभी चीजों को जानेंगे। बट आगे बढ़ने से पहले यहां पर दिए हुए लाइक बटन को अगर अभी तक आपने क्लिक नहीं किया, कमाल करते हो यार, जल्द से जल्द लाइक बटन पे क्लिक कर दीजिए। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यहां पर दिए हुए सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर लीजिए, क्योंकि अब जो हमारी क्लासेस है वो बहुत तेजी से आपके CLAT एग्जामिनेशन के लिए यहां पर होने वाली है। सभी फैकल्टीज मिलकर ये कोशिश कर रहे हैं कि आपके एग्जामिनेशन को best of the best way में निकाला जा सके, जिसकी मदद से आप अपने सपने को, जहां पर आपको एनएलयू का जो आपका सपना है उसको आप पा सकें। जी हां guys and girls, so let us start with legal reasoning. और जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं, किसी भी चीज की शुरुआत, किसी भी एग्जामिनेशन की शुरुआत इस चीज से होती है कि ये एग्जाम हमसे मांग क्या रहा है, what are the demands of this examination, ये हमसे चाहता क्या है, यानी कि वो चीज जो कि आपको सिलेबस और पीवाईक्यूज में देखने को मिलती है। तो यहां पर भी आपके लिए सबसे पहली रिक्वायरमेंट क्या है सर एंड मैम? सबसे पहली रिक्वायरमेंट है that you should know what are the demands of the examination. By that I mean you should know what exactly the syllabus is trying to tell us. ठीक, ठीक है गाइस, जल्दी से सिलेबस देख लेते हैं। ये सिलेबस क्या अनअकैडमी ने बनाया? नहीं। क्या किसी और कोचिंग इंस्टीट्यूट ने बनाया? नहीं, बल्कि ये वो सिलेबस है जो कि आप देख सकते हो directly coming from the consortium of NLUs. When I say consortium of NLUs, ये वो ऑर्गेनाइजेशन है जो कि आपका CLAT का एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाता है, यानी this information is coming directly from the lion's mouth. आपको डायरेक्टली यहां पर इंफॉर्मेशन आ रही है कि आखिर वो आपसे चाहते क्या हैं। तो we are just focusing today on the legal reasoning section. I would request you, it will take hardly 30 seconds, but please do pay attention on what are the demands of the examination. अगर हम डिमांड्स की बात करें तो साफ-साफ लिखा हुआ है that in this section you will be expected to read passages of 450 words each.
आपको साढ़े चार सौ शब्दों के अराउंड पैराग्राफ पढ़ने को दिए जाएंगे। ठीक है, the passages may relate to any factual situation और any scenario which will involve legal matters. ऐसी कुछ चीज का आपका यहां पर पैराग्राफ हो सकता है जिसमें कुछ लीगल मैटर होगा, लॉ से रिलेटेड चीजें होंगी, या फिर public policy questions, let's suppose MSP, इस प्रकार की चीज आपको यहां पर देखने को मिलेगी, या फिर मॉरल फिलोसॉफिकल इंक्वायरीज। ये तीन चीजों के बेसिस पर आपको पैराग्राफ्स देखने को मिलेंगे। ठीक है, अब इसके आगे की लाइन आपका जीवन बना भी सकती है और आपके जीवन को बिगाड़ भी सकती है। इट इज जस्ट दैट कि आपको इस चीज के बारे में थोड़ा सा कॉशियस होके समझना है, कुछ इससे इनपुट लेना है और कुछ इसका इनपुट जो है आपको छोड़ना है। क्यों कह रहा हूं, देखिए अगली लाइन कह रही है you will not require any prior knowledge of law. आपको कोई भी नॉलेज ऑफ लॉ होने की आवश्यकता पहले से नहीं है। ये कंसोर्शियम ऑफ एनएलयूज खुद ब खुद कह रहा है। ओके सो सर, क्या आप ये कहना चाह रहे हैं कि हमें लीगल सेक्शन बिल्कुल छोड़ देना चाहिए, हमें पढ़ना ही नहीं चाहिए? बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं मेरे पास आते हैं, सर क्या आप हमें कंपनीज लॉ पढ़ा देंगे प्लीज, सर क्या आप हमें पूरा का पूरा family law section by section पढ़ा देंगे प्लीज, सर क्या आप हमें कॉन्ट्रैक्ट में contract of agency, contract of bailment, ये सारे कॉन्ट्रैक्ट्स को आप इन डिटेल पढ़ा देंगे please. Guys and girls, my job here is not to make your job difficult, but rather to make your job easier. और इसको मैं इजी कैसे करता हूं, ये बताकर कि क्या नहीं पढ़ना है। आज हिंदुस्तान में जितने बच्चे अगर बहुत डेडिकेटेडली सीरियसली CLAT की तैयारी कर रहे हैं, trust me, have faith in me, उसमें से अगर लेट सपोज 100 किड्स हैं तो 80 किड्स ऐसे हैं जो कि डेडिकेटेडली तैयारी कर रहे हैं, और ये 80 किड्स ऐसे हैं जो कि 80% ऑफ लॉ पढ़ रहे हैं, जितना रिक्वायर्ड भी नहीं है। And let me tell you guys, अगर मैं आपको सॉल्व करवाना चाहूं लीगल का सेक्शन, मैं इस नंबर को 20% तक लाने की कोशिश करता हूं।
कि आपको कानून मात्र 20% पढ़ना है। कौन सा पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कितना पढ़ना है, उसके लिए मैं यहाँ पर खड़ा हुआ हूँ। That is what is my job, ठीक है। एंड ये चीज मैंने उस समय भी प्रूव करी व्हेन पूरी इंडस्ट्री में nobody was talking about it. I help the kids and बाद में आके बच्चों ने ऐसा बोला, सर लगा कि पेपर कल रात को आपने बनाया है और आज सुबह एग्जामिनेशन में आया है। ऐसा ही होता है। मैं कहीं का जगत गुरु नहीं हूँ, आदि बाबा नहीं हूँ। Sir and ma'am, it is just that आपको इस डिमांड को समझना पड़ेगा कि ये डिमांड कह क्या रही है। वो आपसे कह भी रही है साफ साफ, you are not required to have any prior knowledge of law. बच्चे या तो इतना पढ़ लेंगे और डांस करने लगेंगे, कुछ नहीं पढ़ना है। ये जो 20% बच्चे यहाँ पर मैंने बताए वो ऐसे ही होते हैं कि हमें लॉ पढ़ना ही नहीं है। बट ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। क्यों? अगली ही लाइन आपको क्या बता रही है? You will benefit from a general awareness of contemporary legal and moral issues to better apply general principles and propositions to the given facts. Simple as that. साफ-साफ कह रहे हैं कि आपको डेफिनेटली फायदा होने वाला है। किस चीज से? सर एंड मैम, आपको फायदा होने वाला है अगर आप पहले से contemporary legal and moral issues को समझकर जाते हैं। What do you mean by contemporary? Sir, contemporary का मतलब होता है जिस समय पे आप हो, आपके अराउंड जो चीजें हो रही हैं, those things are contemporary to you. यानी अगर आपके रहते समय आपने देखा ट्रिपल तलाक, you should know about it. अगर आपके रहते समय आप देख रहे हो कि पार्लियामेंट एक नया बिल इंट्रोड्यूस कर रहा है, नारी शक्ति वंदन, तो you should know about it. अगर आपके रहते समय देयर इज अ लॉ जो कि प्रिजनर्स एक्ट 1920 को पूरी तरह से चेंज करके, पूरी तरह से हटा के एक नया कानून स्टैब्लिश किया जा रहा है, sir criminal procedure identification code, you should be knowing about it. And यही वो चीजें हैं जो आपके एग्जामिनेशन में आती हैं। समझ में आ रहा है? तो इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि अब इन कानूनों को समझने के लिए आपको बेसिक कानूनों के बारे में पता होना चाहिए कि भैया लॉ आखिर होता क्या है, कैसे काम करता है, कैसे पढ़ा जाता है, कैसे कानून बनता है, कौन कानून बनाता है। ये सभी चीजें बेसिक टू बेसिक आपको यहाँ पर पढ़नी होंगी। बस उतनी चीजें पढ़ लें, उसके साथ जो करंट में इश्यूज चल रहे हैं उनको पढ़ लें, एंड यू आर डन।
क्या अगर सर ऐसा कोई पैराग्राफ आता है जिसमें हमने जो पढ़ा है उसमें से कुछ भी नहीं है तो क्या हम फेल हो चुके हैं? क्या हमारे वो पूरे के पूरे क्वेश्चंस गलत हो जाएंगे क्योंकि हमने इस पैराग्राफ का सब्जेक्ट मैटर पढ़ा नहीं है लीगल का? बिल्कुल भी नहीं, ऐसा नहीं है। हमें, हमें जो है ये चीज पता होनी चाहिए कि this examination is an aptitude based examination. ये एग्जामिनेशन आपका मोर और लेस नॉलेज बेस्ड नहीं है, थोड़ा बहुत होगा बट कंप्लीटली नॉलेज बेस्ड नहीं है। This is an aptitude based examination. वो आपसे लीगल सेक्शन में ये चाहते हैं कि आपको कानून को पढ़ते आना चाहिए और उस कानून को पढ़ने के बाद क्या होगा सर, आपको आइडेंटिफाई और इन्फर करते आना चाहिए कुछ रूल्स एंड प्रिंसिपल्स जो कि पैसेज में दिए गए हैं। आपको पता होना चाहिए अच्छा ये वो लीगल चीज है जो हमारे पैसेज में दी गई है, अब इससे हम क्या इन्फर कर सकते हैं ये हमें यहां पर पता होना चाहिए। इसी के साथ you should be able to apply these rules and regulations and principles to different factual situations that are given. And अगर इन फैक्चुअल सिचुएशंस को चेंज कर दिया जाए या रूल्स को चेंज कर दिया जाए तो किस प्रकार से रिजल्ट निकलेगा वो भी आपको आना चाहिए। बस इतनी सी ही तो डिमांड है एग्जामिनेशन की। समझ में आया? Now I would like to give you an example of some of the passages which have already been asked in the examination. यहां आप अपनी आंखों के सामने देख सकते हैं, this was a passage जो कि जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के बारे में पूछा गया। सर ऐसे तो फिर कोई भी एक्ट उठकर आ जाएगा। नहीं, Juvenile Justice Act was in news. Juvenile Justice Act was in news, इसीलिए इसके आने के चांसेस ज्यादा थे। न्यूज में भी रैंडमली नहीं, क्यों? क्योंकि ऐसे तो सर हर दिन बहुत सारी चीजें न्यूज में होती हैं कानून की, तो क्या सारे के सारे लॉज बनने चाहिए? नहीं। लेकिन चूंकि ये बहुत ही ज्यादा कंट्रोवर्शियल था, क्योंकि इस पे बहुत ज्यादा एडिटोरियल्स न्यूज़पेपर में आए, सर इसका एग्जामिनेशन में आना बिल्कुल स्वाभाविक था, and it was there in the examination. But having said that, अगर हमने ये नहीं पढ़ा तो क्या हम ये पैसेज कभी सॉल्व नहीं कर पाएंगे? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप इस पैसेज को पढ़ोगे, जो भी चीजें यहां दी है उसके बेसिस पे ही एग्जामिनेशन हॉल में क्वेश्चंस जो आए थे वो सॉल्व किए जा सकते हैं। By that I mean it is not so that you were required to have any preconceptual knowledge. It was just that you need to read this paragraph, understand it, in, uh, identify the rules and then apply those rules to have a better understanding. Just that, just that. चलिए अब आते हैं आगे।
यहां पर देखिए, अब दूसरी जो चीज यहां पर पूछी गई थी इस साल एग्जामिनेशन में, they were talking about defamation, मानहानि। Sir basic law, basic law, अगर आप न्यूज़पेपर आज भी उठा के देखोगे तीन से चार आपको आर्टिकल्स मानहानि पे मिल ही जाएंगे। इसने उसके बारे में ये कहा, इसने उसके बारे में वो कहा, इस मंत्री ने उस मंत्री को ये कहा, ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। तो मानहानि बेसिकली होता क्या है सर? मानहानि होता है जब आप किसी व्यक्ति के बारे में ऐसी कुछ चीज बोलें जो कि सत्य नहीं है और उसकी वजह से उस व्यक्ति की image in the right thinking capacity of the members of the society अगर लोअर डाउन हो जाती है तो उसको हम मानहानि या फिर डेफेमेशन के नाम से जानेंगे। तो डेफिनेटली सर डेफेमेशन तो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि आज के समय में जब से ये सोशल मीडिया का क्रेज बढ़ा है, इंटरनेट का क्रेज बढ़ा है, सर एंड मैम हर कोई एक दूसरे के बारे में कुछ भी चीजें बोले जा रहा है without even having a proper fact check, जिसकी वजह से सामने वाले व्यक्ति की इमेज लोअर डाउन हो जाती है। तो सर ये तो आना बनता ही है ना। एंड आपको पता होना चाहिए कि IT act is the one जिससे हमेशा क्वेश्चन पूछे गए अगर वो कंट्रोवर्सी में रहा है तो। सिमिलरली यहां पर क्वेश्चन पूछा गया, चाहे आपका 66 ए हो, चाहे श्रेया सिंघल केस हो, चाहे 79 ए हो, सर एंड मैम हमेशा सवाल पूछे गए हैं। सो क्यों नहीं पूछा जाएगा सवाल यहां पे? यहां पे भी डेफिनेटली सवाल पूछे जाने के चांसेस है। चलिए अब आते हैं आगे। यहां पर अब देखिए जो थर्ड सब्जेक्ट मैटर जिसपे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, that is the DPDP act. What is DPDP act? Sir Hindustan की हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हुआ कि हम सभी ने हमारे यहां पर्सनल डेटा जो हम इंटरनेट पे डालते हैं, मेरा नाम, मेरा मोबाइल नंबर, मेरे पिताजी का नाम, मेरा एड्रेस, मेरा कार्ड नंबर, ये सारी चीजें, जो भी डेटा मुझ, जो भी डेटा किसी भी व्यक्ति को मदद करेगा मुझे आइडेंटिफाई करने में, उसको हम पर्सनल डेटा कहते हैं। तो यहां पर हम कह रहे हैं कि अगर कोई भी ऐसी चीज है जो कि पर्सनल डेटा है, उसका मिसयूज नहीं होना चाहिए, उसका जो है प्रोटेक्शन होना चाहिए। तो उसके लिए सबसे पहली बार हमने एक कानून लेकर आए हैं। एंड चूंकि सब्जेक्ट मैटर पे पहली बार कानून आ रहा है, सर एंड मैम क्या इसके एग्जामिनेशन में आने के चांसेस नहीं है? बिल्कुल सर, देख सकते हो आप आपके एग्जामिनेशन में। ये एक बिल है जो कि पार्लियामेंट में आया था, जो कि आगे जाके लॉ बना। फर्स्ट टाइम डेटा प्रोटेक्शन की इसने बात करी। इतनी सारी चीजें एक साथ जुड़ रही हैं और ये कंटेम्प्ररी लीगल इशू है, इसका एग्जामिनेशन में आना बनता ही है। समझ में आया? चलिए अगला, Sir, a Supreme Court, uh, the Supreme Court on September 1st held that a child born out of void or voidable marriage. Oh my God, sir ये तो हिंदू फैमिली लॉ के बारे में बात कर रहे हैं, तो क्या हमको पूरा हिंदू फैमिली लॉ पढ़ना होगा? नहीं यार, इस पूरे के पूरे पैराग्राफ को सॉल्व करने के लिए आपको जो इंफॉर्मेशन चाहिए थी वो केवल इतनी थी कि चाइल्ड मैरिज जो होती है इंडिया में वो इलीगल होती है, आप चाइल्ड मैरिज इंडिया में नहीं कर सकते। सर इसमें कौन सी नई बात होगी? लेकिन जो नई बात यह है दैट वंस कमेंस्ड, एक बार अगर ये शादी हो जाती है उसके बाद the marriage is considered to be valid, the marriage is considered to be valid. अगर आपने इतनी इंफॉर्मेशन करंट से मेरे इस लेक्चर से ले रखी है तो आपको वैलिड मैरिज और वॉइड मैरिज मैंने जरूर समझाया होगा, ठीक है। अब बस इतनी इंफॉर्मेशन लेकर आप इस एग्जाम, इस पर्टिकुलर पैसेज की तरफ चले जाएँ, आपको जो है एक स्तंभ मिल चुका है जब प्रिपरेशन, अ, अ, इस पैराग्राफ को समझने का, और फिर आप उसके बेसिस पे पूरा का पूरा पैराग्राफ जो है वो डिकोड कर सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं आगे, ये आप देख सकते हो सर 2023 का पेपर है ये। यहां पर आप अगर ध्यान से देखोगे, they have asked about Criminal Procedure Identification Act, again a law जो पार्लियामेंट में पास हुआ है। ये देख सकते हो आप विद प्रूफ मेरी क्लासेस हैं जहां पर हमने इन कानूनों को पढ़ा था इन डिटेल और पूरे पूरे चांसेस थे एग्जामिनेशन में आने के। Then this was again a law जो कि आया था और इसके रिगार्डिंग कुछ रूल्स लेकर आए गए थे। अगेन आप देख सकते हो हमने साफ साफ यहां पर पढ़ा हुआ है what is the surrogacy act. Then आप देख सकते हो कंज्यूमर्स के ऊपर एक क्वेश्चन आया था, बेसिकली कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के ऊपर आया था। कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट पूरा का पूरा यूट्यूब पे बच्चा मजाक उड़ा रहा था कि सर हम ये क्यों पढ़ रहे हैं, जबकि इसका कोई रेलेवेंस नहीं है। और मैं बार-बार इस चीज को एम्फसाइज कर रहा था, sir and ma'am, CPA consumer protection act 1986 जो है वो पूरी तरह से हट चुका है और अब जो है हमारे यहां सीपीए 2019 आ चुका है, रिप्लेस किया गया और रिप्लेस करने के बाद इसके रूल्स भी आए। तो इसलिए ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब से ये आया है कंट्रोवर्सी से, कंट्रोवर्सी से ये घ-, घ-, अ, घिरा हुआ है, तो सर इसके एग्जामिनेशन में आने के चांसेस तो थे। आप देख सकते हो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट पूरा का पूरा यहां पर समझाया गया।
इसके अलावा ट्विटर की यहाँ पर बात हो रही है, so they have talked about the IT act and उसके डिफरेंट सेक्शंस जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप यहाँ देख सकते हो सेक्शन 66A और बाकी के सेक्शंस मैंने यहाँ पर समझाए थे आईटी एक्ट के। इसके अलावा yes you can see Supreme Court pass its judgment. यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आर्टिकल 19 के सॉवरेनिटी, सिक्योरिटी, इन सभी चीजों की बात हो रही है। सर एंड मैम, एक दिन पहले एग्जामिनेशन के मैंने ये सब चीजें बच्चों को पढ़ा रखी थी। फिर यहाँ इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम जो कि सबसे ज्यादा कंट्रोवर्शियल थी उस पे सवाल आया है। देन अगर आप देखोगे तो बेसिक एफआईआर क्या होता है प्लस 498A ये क्या होता है, इस पे सवाल जो है वो आया हुआ है। तो इस तरीके से बेसिक क्वेश्चंस जो हैं वो आपसे पूछे जाते हैं, यहां पर आप सभी देख सकते हैं। अब सवाल यह है कि sir how to ace this legal section. Sir and ma'am, अगर आप लीगल सेक्शन को एस करना चाहते हो, बहुत बेसिक स्टेप्स हैं। सबसे पहला step, cover the basic laws. Now the question is, ये बेसिक लॉस कौन से हैं? देखो तीन तो आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से? सबसे पहला है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, इसके बाद आता है लॉ ऑफ टॉर्ट्स, इसके बाद आता है लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। क्या सर हमको इनको बहुत डिटेल में पढ़ना है? नहीं, जस्ट एन ओवरव्यू कि भैया ऑफर क्या होता है, एक्सेप्टेंस क्या होता है, कंसिडरेशन क्या होता है, what are the essentials of a valid contract, या फिर capacity to enter into contract क्या होता है, कॉन्सेंट और फ्री कॉन्सेंट क्या होता है, फ्री कॉन्सेंट के जितने अलग-अलग पैरामीटर्स हैं वो क्या होते हैं। इस प्रकार से आपको यहां पर क्वेश्चन जो है, लॉज जो है वो पढ़ने हैं। उसके बाद क्रिमिनल लॉस को बहुत सिलेक्टिवली पढ़ना है, क्रिमिनल लॉस को बहुत सिलेक्टिवली पढ़ना है, ये नहीं सीआरपीसी पूरा का पूरा उठाकर पढ़ने लगे, लॉ स्कूल में भी नहीं पढ़ पाते हैं कई बच्चे, इसको आपको पता होना चाहिए। चलो खैर ये तो हो गए बेसिक लॉस। अब क्या करना है सर? इसके बाद you have to develop a habit of reading editorials daily. कौन से पेपर के? मैं बहुत रूथलेस हो जाऊंगा अब, अब मैं किसी भी प्रकार की आपको यहां पर चांसेस लेने का मौका नहीं दूंगा कि नहीं ये पढ़ लेना, इसका पढ़ लेना, उसका पढ़ लेना, नहीं, straight forward the Hindu. English tough है, रिक्वायर्ड है, रिक्वायर्ड है, ठीक है। This is a, this is a real fact check, आपको पता होना चाहिए इंग्लिश जो है वो आपके एग्जामिनेशन के लिए रिक्वायर्ड है। इफ इन केस आपने अभी तक अच्छे से इंग्लिश सुधारी नहीं है, प्लीज सुधार लीजिए, अभी भी वक्त है। एडिटोरियल्स पढ़िए, जितना आप एडिटोरियल्स पढ़ेंगे उतना ये आपके लिए बेहतर होगा। इसके अलावा sir you have to cover all the legal developments and landmark judgments. जितने भी लीगल डेवलपमेंट न्यूज में आ रहे हैं, कुछ चेंजेस आ रहे हैं, कोई एक्ट्स या बिल्स हैं जो कि आ रहे हैं, उनको बहुत अच्छे से पढ़ो।
जैसे कि अभी हमने एग्जाम्पल दिखाया डीपीडीपी एक्ट, हमने एग्जाम्पल दिखाया आपको जहां पर surrogacy act was there, criminal procedure identification act was there, PRP act was there. तो इस प्रकार से सर आएंगे ही आएंगे आपको लॉज, ठीक है। इसके अलावा sir public policy issues in news, जितने भी पब्लिक पॉलिसी से रिलेटेड इश्यूज हैं जो न्यूज में, लेट सपोज एमएसपी, तो आपको एमएसपी के बारे में सब कुछ पता होना चाहिए। You don't know कि क्या आपको एग्जामिनेशन में वो पूछा जाए। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं आगे। यहां पर कॉन्स्टिट्यूशन में क्या-क्या पढ़ना है थोड़ा सा एग्जांपल दे देता हूं। Making of the Indian constitution, fundamental rights, DPSP, fundamental duties, parliament, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में कॉन्ट्रैक्ट होता क्या है, ऑफर और एक्सेप्टेंस क्या होता है, कंसिडरेशन क्या होता है, कॉन्सेंट एंड फ्री कॉन्सेंट क्या होती है, एंड वॉइड अग्रीमेंट्स क्या होते हैं। बस इतना बेसिक काफी है। साथ ही साथ ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट आप डेफिनेटली पढ़ोगे ही। Then I am so sorry, just a second, ये law of torts. So defences against law of torts, vicarious liability क्या होती है, स्ट्रिक्ट लायबिलिटी और एब्सोल्यूट लायबिलिटी में क्या डिफरेंस होता है, ये आप बेसिक लेकर चलें। देन इंडियन पीनल कोड में आपको मर्डर और कल्पेबल होमिसाइड में difference, theft, robbery, kidnapping, dacoity में डिफरेंस, या फिर डेफेमेशन में डिफरेंस, या फिर wrongful restraint and wrongful confinement क्या होता है, क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट क्या होता है, इस प्रकार के बेसिक जो है वो आपको कवर करने हैं। इनके अलावा मैंने अभी आपको बताया जितने भी एक्ट्स या बिल्स या प्रोविजंस अलग-अलग कानूनों के न्यूज में आ रहे हैं, आपको इन सभी को कवर करना इंपॉर्टेंट है। व्हेन आई से कवर करना, सर क्या हमको इसको मगअप करना है? बिल्कुल भी नहीं। आपको केवल और केवल एक अवेयरनेस जो है वो डेवलप करनी है कि हाँ ऐसा कुछ हो रहा है, सरोगेसी के लिए बिल आया है जिसमें उन्होंने बात करी है कि इंटेंडेड कपल कौन होगा, सरोगेट मदर कौन हो सकती है, उनके क्या क्वालिफिके, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, ये सब बेसिक चीजें अगर आपने पता कर ली, you are done, you are done. उससे ज्यादा आपको जाने की जरूरत नहीं है। अब सवाल आता है कि सर ये बिल्स वगैरह कहां मिल सकते हैं, तो एक वेबसाइट है जिसका नाम है पीआरएस इंडिया। आप इस पीआरएस इंडिया की वेबसाइट पे जाएंगे, आप देख सकते हैं यहां पर बिल्स एंड एक्ट्स का सेक्शन होता है। जैसे ही आप यहां जाओगे, जितने भी बिल यहां पर इंट्रोड्यूस किए गए हैं पार्लियामेंट के द्वारा, वो सभी के सभी बिल आपको यहां पर देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा अगर आप कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट जजमेंट्स की तरफ जाना चाहते हैं, सब मत करना, मैं बार-बार कह रहा हूं सब मत करना, मैं कॉशन दे रहा हूं यहां पर, don't spend too much time on this. आप अभी लॉयर नहीं हो, आप अभी जज नहीं हो कि आपको हर चीज पता होनी चाहिए, अकेडमिशियन नहीं हो। सिंपली आपको क्या पता होना चाहिए कि कौन सी वो इंपॉर्टेंट जजमेंट्स हैं जो सुप्रीम कोर्ट ने या हाई कोर्ट ने लिए हैं, सिर्फ मोस्ट इंपॉर्टेंट वंस।
ठीक है, चलिए इसके अलावा यस, तो ये आप कैसे कर सकते हो, ये वेबसाइट है जिसका नाम है लाइव लॉ, यहां से, या फिर एक वेबसाइट है जिसका नाम है बार एंड बेंच। आपको जो पसंद आ रही है उस वेबसाइट को उठा लें और उससे जो है आप इंपॉर्टेंट लीगल न्यूज जो है वो कवर कर सकते हैं। And, uh, always this is the best source to cover any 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 development, that is the Hindu. जैसे ही द हिंदू आप खोलोगे उसमें आपको एडिटोरियल पेज पे जाना है। एडिटोरियल पेज पे जब आप जाओगे तो यहाँ पर अलग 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 आर्टिकल्स जो है, ओपिनियंस जो है वो ऑथर्स के आते हैं। एंड यही वो जगह है जहां पर आपको अलग अलग लॉज आपने जो पढ़े हैं या जो क्वेश्चन में है वो आपको इन डिटेल कवर किए हुए दिखाई देंगे। तो उससे आपका पर्सपेक्टिव जो है वो इंप्रूव होगा, ऑथर का व्यू आप पढ़ पाओगे, आपका इन्फ्रेंस और निकालने का तरीका जो है वो भी यहां पर सुधरेगा। ठीक है, I hope I am clear with this guys. जी, अब आप लोगों को बता देते हैं that if in case आप अनअकैडमी के साथ जुड़ना चाहते हो तो अभी आपकी मदद करने के लिए अनअकैडमी लेकर आया है 25% का discount on all its courses. जी हाँ, 25% का डिस्काउंट। करना क्या है, आपको अनअकैडमी की वेबसाइट पे जाना है, यहां पर CLAT and other 5 year law entrance examinations को आपको चूज करना है। फिर आप जाओगे सब्सक्राइब नाउ पे, आपको पता होना चाहिए अनअकैडमी जो है वो सब्सक्रिप्शन मॉडल पे काम करता है। When we say subscription model, यानी जैसे नेटफ्लिक्स होता है, अमेजॉन प्राइम होता है कि आपने एक बार सब्सक्रिप्शन अमाउंट दे दिया, उसके बाद जितनी भी क्लासेस, जितनी भी मूवीज या वेब सीरीज आ रही हैं आप सब देख सकते हो। वैसे ही एक बार आपने सब्सक्रिप्शन अमाउंट दे दिया, उसके बाद अनअकैडमी पे जितने भी बैचेस आ रहे हैं अलग-अलग फैकल्टीज के द्वारा, वो सभी क्लासेस आप जो है यहां कर सकते हैं। So it is not mandated कि आपको केवल और केवल एक ही बैच में रजिस्टर होना है, फिर वहां अगर किसी फैकल्टी की पढ़ाया हुआ आपको जो है कनेक्ट आप नहीं कर पाते तो भी आपको वहां बंद के रहना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। You have the opportunity कि जितने फैकल्टीज हैं, लेट सपोज अगर लीगल की बात करें तो there are 3 to 4 good faculties on Unacademy platform. फिर अगर आप करंट अफेयर्स की बात करोगे तो 2 to 3 current affair faculties are there. आप जिससे पढ़ना चाहते हो उस फैकल्टी से पढ़ सकते हो। समझ में आ गया? I hope I am clear with this. ठीक है, तो आप जा सकते हो जितने भी, अगर आप अभी 10th क्लास पास किए हो तो सर 24 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं। अगर आपको इसी साल एग्जामिनेशन देना है तो आप 12 मंथ्स का या 6 मंथ्स का पैकेज जो है वो ले सकते हो। प्राइजेस यहां सभी के मेंशन्ड है। आपको करना क्या है, यहां पर जब आपसे पूछा जाएगा do you have a referral code, आप बोलोगे yes. What is that referral code? आप यहां पर लगाओगे B A R, that is being Aditya Rai, उसके आगे आप लगाओगे लाइव।
live, L I V E live. जैसे ही आप ये लगाओगे सर एंड मैम, यहां पर आपका जो कॉस्ट है वो और भी ज्यादा डिस्काउंटेड प्राइस पे हो जाएगा। सो अनअकैडमी के पोर्टल पर जितना भी डिस्काउंट आपको देखने को मिल सकता है वो आपको यहां पर देखने को मिलेगा। आपको इसको अवेल कैसे करना है, जैसा कि मैंने आपको बताया, you have to go and apply one code that is B A R L I V E bar live. जैसे ही आप इस कोड को अप्लाई करेंगे अभी आपको मैक्सिमम डिस्काउंट जो है वो यहां पर देखने को मिलेगा। यहां आप देख सकते हैं कि आपके लिए अपॉर्चुनिटी है, साथ ही साथ आपको CLAT अश्योर प्रोग्राम में रजिस्टर कर लिया जाएगा अगर आप थर्टीएथ ऑफ जून तक जो है अपनी तैयारी, अपना रजिस्ट्रेशन कराते हो। व्हाट इज दैट प्रोग्राम जिसको हम कह रहे हैं यहां पर अश्योर प्रोग्राम, यानी अनअकैडमी ये कहता है कि अगर आप हमारे साथ जुड़ जाते हो और आपने 300 आवर्स की क्लास करी, यहां पर लिखा हुआ है 300 आवर्स, आपने 10 टेस्ट दे दिए, 10 लाइव टेस्ट दे दिए, तो उसके बाद आप जो भी बैच में रजिस्टर्ड हो, जिस भी बैच में, अनअकैडमी ये इंश्योर करेगा कि अगर आपने ये बेसिक चीजें करी हैं तो आपका एग्जाम अगले साल वाला जो है वो तो निकलेगा ही, नेक्स्ट अटेम्प्ट जो भी है। बट खुदा ना खास्ता आपका ये अटेम्प्ट नहीं निकल पाता है तो अनअकैडमी क्या करेगा सर एंड मैम, अनअकैडमी आपको एक साल का प्लस सब्सक्रिप्शन पूरी तरह से फ्री देगा। जी हाँ, अनअकैडमी बोलेगा हम आपको दे रहे हैं पैक, पूरा का पूरा पैक, आप दोबारा तैयारी करिए, शुरू से तैयारी करिए, एंड तक तैयारी करिए, you do not have to pay any amount. यही है Unacademy CLAT अश्योर की ताकत। तो प्लीज जाइए और इस चीज में अपने आप को रजिस्टर करिए। कोड आप सभी को पता है जो यूज करना है, कोड आपके लिए जो है that is bar sorry bar live, ठीक है। चलिए, with this I am signing off. My name is Aditya Rai. Thank you so very much for your valuable time. Keep studying, keep grilling. जय हिंद, जय भारत।